Good morning students. जैसा कि हम लोग लास्ट लेक्चर में हमने कंस्ट्रक्शन मटेरियल सब्जेक्ट के यूनिट के ओवरव्यू किया था, और ये जो लेक्चर है मेरे सिविल सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स के लिए है। सिविल सेकेंड ईयर जो अभी अभी थर्ड सेम में प्रमोट होकर आए हैं। हम लास्ट लेक्चर में कंस्ट्रक्शन मटेरियल के यूनिट्स के बारे में देखा था और उसके ओवरव्यू के बारे में देखा था कि कंस्ट्रक्शन मटेरियल सिविल के फील्ड में कितना महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है और उसकी अहमियत क्या है। कंस्ट्रक्शन मटेरियल्स आपका ये सब्जेक्ट है। इस सब्जेक्ट के हेडिंग में हम लोगों ने लास्ट टाइम कई सारे यूनिट्स का ओवरव्यू किया था, तो उन्हीं में से एक यूनिट था कि स्टोन्स की बात की थी हमने, और हमने ये कहा था कि नेक्स्ट लेक्चर पे हम स्टोन्स के बारे में थोड़ा सा ओवरव्यू लेंगे और डिटेल स्टडी करेंगे। तो आपके जो सिलेबस में स्टोन्स का है, स्टोन जो मटेरियल है उसको रेफ़र किया गया है एक बिल्डिंग स्टोन्स के नाम से। मतलब ये जो यूनिट है आपकी बिल्डिंग स्टोन्स के नाम से आपके बुक में है और इसके बारे में हमें पढ़ना पड़ेगा। तो इंट्रोडक्टरी सेक्शन है, अभी भी स्टोन्स में ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाएंगे। जैसे जैसे टॉपिक आते जाएंगे उसके डेप्थ में जाने की ज़रूरत पड़ेगी तो हम लोग जाएंगे ज़रूर। So now we are going to start unit 1 of construction material subject, which is generally known as building stones. It's an important material for construction area. Many of stones have different texture, color, appearance and properties. As per their properties of a stone can be used. कहने का मतलब ये हुआ कि हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ के डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ वाले स्टोन्स अवेलेबल हैं, जो कि बात करते हैं कि ये स्टोन्स जो डिफरेंट हैं वो किस आधार पे हो सकते हैं। आइदर कलर के बेस पे हो सकते हैं, टेक्सचर के बेस पे हो सकते हैं, मे बी प्रॉपर्टीज़ के आधार पे भी ये अलग-अलग हो सकते हैं। ठीक है, और जब इनके प्रॉपर्टीज़ अलग हैं, जब ये प्रॉपर्टीज़ अलग हैं तो इनका यूज़ भी अलग-अलग जगह पे होगा, यूज़ भी हो जाएगा, अलग-अलग पर्पस के लिए यूज़ किया जाएगा।
ठीक है, तो अब फिर देखते हैं कि इनकी ये जो प्रॉपर्टीज़ है, एक्चुअली में हमारा सारा जो फोकस होना चाहिए वो यूज़ के ऊपर है, क्योंकि स्टोन्स को हम यूज़ करते हैं एज ए सिविल मटेरियल समझ के। तो अब यूज़ जो है वो प्रॉपर्टीज़ पे बेस्ड है। अब प्रॉपर्टीज़ किस पे बेस्ड है? प्रॉपर्टीज़ जो बेस्ड होगी वो तो जहाँ से स्टोन्स को हम लोग मिल ले रहे हैं, यानी कि स्टोन जहाँ से हमको मिल रहा है, यानी कि सोर्स का अगर मैं बात करूँ, जो इसका सोर्स है उस जगह से जो स्टोन्स हमें मिल रहा है और जिससे इसको हम लोग ले रहे हैं उसकी जो प्रॉपर्टी है वही प्रॉपर्टी इस स्टोन के अंदर भी होगी। अब ये स्टोन्स मिलते कहाँ से? जनरली देखा जाए तो स्टोन्स हमें रॉक से मिलते हैं। किससे मिलते हैं? रॉक से। अब आपने स्टोन के अलावा दूसरा नाम आपने सुना है रॉक्स, चट्टान जिसको हम लोग बोलते हैं। अब ये एक अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक है और हम स्टोन्स की प्रॉपर्टी को ना पढ़ते हुए हमें चट्टानों की प्रॉपर्टी पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि हमें पता चल रहा है कि स्टोन्स की जो प्रॉपर्टी है वो चट्टानों से ही मिली है, क्योंकि स्टोन जो मिलता है वो चट्टानों से ही मिलता है। तो कहीं ना कहीं हमें रॉक्स के बारे में अगर हम डिटेल में स्टडी करेंगे तो स्टोन्स के बारे में भी ओवरव्यू मिल जाएगा और स्टोन्स का भी आइडिया हमें हो जाएगा। ठीक है, तो हम आगे देखेंगे कि रॉक्स कैसे कैसे रॉक्स कैसे फॉर्मेशन होता है, रॉक्स कहाँ है, अर्थ, अर्थ में किस हिस्से में है, वहाँ से उसको कैसे लिया जाता है, निकालने के बाद उसको स्टोन्स में कैसे कन्वर्ट करते हैं, और क्या आगे स्टोन्स का जो यूज़ है और भी किसी फॉर्म में भी यूज़ किया जाता है क्या, इन सब के बारे में हमको पढ़ना पड़ेगा। तो अब देखते हैं कि आपको स्टोन्स जनरली देखने को कहाँ मिलता है। चैप्टर में हम लोग घुसने से पहले इसको थोड़ा सा विजुलाइज करते हैं, देखते हैं कि कहाँ है। तो we know that the ancient time many building were made of rocks. आपने देखा होगा कि पुराने प्राचीन समय में अभी भी जो बिल्डिंगें आपको दिखती हैं कहीं कहीं, ऐतिहासिक बिल्डिंग जिनको बोलते हैं या इमारतें बोलते हैं, वो रॉक से ही बने होते हैं। आप लोग बोलते हैं ना, बड़े-बड़े पत्थरों को काट कर बना गया है, शिलालेखों को काट कर या चट्टानों को काट कर कुरेद कर बनाया गया है। तो many buildings were made of rocks like the Taj. अगर मैं ताज की बात करूँ तो उसमें भी संगमरमर के पत्थरों का यूज़ किया गया, मार्बल्स यूज़ किए गए हैं। ठीक सिमिलरली कुतुब मीनार, जामा मस्जिद, साउथ इंडिया के जो टेम्पल्स हैं वो अधिकतर रॉक, रॉक टेम्पल्स हैं। उसमें बहुत अच्छी रॉक स्कल्पचर बोला जाता है, मूर्तिकारी की गई है, जो कि छेनी हथौड़े का प्रयोग किया जाता है, कटिंग टूल्स का प्रयोग करके उसको कहीं ना कहीं आकृति दी जाती है। ठीक है, तो साउथ के बहुत सारे टेम्पल्स हैं। इजिप्ट के पिरामिड आपने देखे होंगे, मिस्र के पिरामिड बोला जाता है। एक इजिप्शियन पिरामिड भी क्या है, वो रॉक, रॉक को ही कटिंग करके उसको उस शेप में लगाया जाता है। तो हम देखते हैं कि रॉक्स जो है हमारे आ, सामने जो है वो प्राचीन समय से ही यूज़ किया जा रहा है हमारे समाज में, हमारे भवनों के निर्माण सामग्री में उसका बहुत अहम रोल है। अब ऐसा क्यों है कि पत्थरों का प्रयोग क्यों ज़्यादा है, आज के समय में भी है और पुराने टाइम से होता हुआ आ रहा है। इसका मतलब कहीं ना कहीं कोई एक, एक खासियत तो होगी इन पत्थरों की। तो why stones are considered as a suitable building material, एक क्वेश्चन मार्क है कि ये एक suitable building material why Stones are considered as a suitable building material. इसका आंसर आप सारे बच्चे एक एक, मैं तो अभी दूँगा ही दूँगा, इसका आंसर आपको दोबारा रिव्यू कर, जब आप पढ़ेंगे तो उसको आप लिख के ज़रूर मेरे को सेंड कीजिएगा। तो ये एक तरीके से आपका असाइनमेंट समझ लीजिए। आप अलग से क्या पॉइंट ऐड कर पाते हैं, मैं जो पॉइंट बताऊंगा उसके अलावा और क्या-क्या पॉइंट आप ऐड कर सकते हैं देखते हैं, ठीक है। तो इसकी सुटेबिलिटी क्यों, तो उस पर हम पॉइंट, पॉइंट देखते हैं। सबसे पहला पॉइंट है लाइफ स्पैन। लाइफ स्पैन का मतलब होता है कि आयु, उसका आयु वो कितने समय तक सही से रह सकता है, मतलब अपना स-, अ, हमें उसमें विदाउट एनी, अ, क्या बोलते हैं इन्वायरमेंटल इफेक्ट देखे हुए, देखते हुए या कुछ भी खराबी न, ना होते हुए वो कितने दिनों तक टिक सकता है, यानी कि लाइफ स्पान स्पैन। तो स्टोन बिल्डिंग, स्टोन के द्वारा जो बिल्डिंग या जो भी, अ, स्ट्रक्चर्स बने होते हैं उनकी लाइफ स्पान ज़्यादा होती है। तो नेक्स्ट है ड्यूरेबिलिटी। ड्यूरेबिलिटी ये भी बहुत हाई होती है, ड्यूरेबिलिटी is high, यानी कि टिकाऊपन अगर मैं बात करूं तो। थर्ड है कि it is also used for the ornamental work. अब ऑर्नामेंटल वर्क क्या हुआ, ऑर्नामेंटल वर्क आपने देखा होगा कि जो मूर्तियां होती हैं या भव्य मंदिर, कई सारे मंदिर हैं, कई सारे इमारतें हैं, उसके अंदर कलाकारियाँ की गई होती हैं, चित्रकारियाँ की गई होती हैं बारीकी से। तो उस, उन कामों को हम अलंकरण का काम कहते हैं हिंदी में, अलंकरण। तो वो जो क-, वर्कआउट किया गया है उसको ऑर्नामेंटल वर्क बोलते हैं। और पत्थरों पे ये काम आसानी से किया जा सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि पत्थर हार्ड होते हैं, कुछ पत्थर बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, लेकिन जो हार्ड पत्थर है उस पर हमें वर्क कर, अ, छेनी और हथौड़े का जब हम प्रयोग करते हैं तो, अ, आसानी से उस पर करके उकेरी जा सकती है चित्र। जो भी हमें पिक्चर्स या डिज़ाइन उसके ऊपर बनाना है उसको आसानी से इम्पार्ट किया जा सकता है। तो ऑर्नामेंटल वर्क भी बहुत अच्छा इससे किया जाता है। नेक्स्ट है हमारे पास फोर्थ पॉइंट की अगर मैं बात करूँ, पानी सोखने की क्षमता, वाटर एब्जॉर्प्शन रेट जो है बहुत ही कम है। तो less water absorption, less water absorption, तो ये बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। ये इसी की वजह से आपकी जो स्पैन है और ड्यूरेबिलिटी है वो बढ़ जाती है, क्योंकि इन्वायरमेंटल इफेक्ट बहुत ही कम होने लगता है। क्योंकि किसी भी चीज़ को डिटोरिएट करने के लिए, अ, वाटर का रोल बहुत है। अगर आप वाटर को रोक ले जाते हैं तो इसका मतलब उसका डिटोरिएशन प्रोसेस को आप रोक सकते हैं। नेक्स्ट है इसमें हमारे पास पांचवा पॉइंट अगर मैं बात करूं, <clears throat> ये रेलवे ट्रैक, रोडवे, इन सब जगह पे मेजरली यूज़ होने वाले हैं। रेलवे ट्रैक में आपने देखा होगा कि, कि दो रेल पटरियों के नीचे जो हमारे ब्लास्ट यूज़ किए जाते हैं, उसको एक्चुअली में ब्लास्ट इंजीनियरिंग लैंग्वेज में उन पत्थरों को बालास्ट यूज़ किए, ब्लास्ट बोलते हैं। तो ये रेलवे, रेलवे ट्रैक्स जो हैं, लोहे की जो रेल्स जो देख, देखते हैं आप लोग, उसको क्या देता है, कुशनिंग इफेक्ट देता है, यानी कि इलास्टिसिटी प्रोवाइड करता है। रेलवे एंड हाईवे में यूज़ होने वाला मटेरियल है ये। छठे पॉइंट की बात करूँ, अब आप हम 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 स्टोन्स की बात कर रहे हैं, तो जब हम स्टोन्स प्राप्त करते हैं तो ऐसा नहीं कि सारे के सारे स्टोन्स हमारे इसी काम के लिए होते हैं। कुछ स्टोन्स ऐसा भी होता है कि उसके अंदर किसी मिनरल्स, कुछ मिनरल्स मिलते हैं, क्योंकि स्टोन्स की जब हम डेफिनेशन देखेंगे तो देखेंगे कि तो उसमें मिनरल्स का भी एक नाम आएगा, मिनरल्स का भी टर्म इंट्रोड्यूस किया जाएगा। तो कुछ स्टोन्स ऐसे होते हैं जिससे हमें मिनरल्स मिलते हैं और वो मिनरल्स दूसरे सिविल में ही, सिविल कंस्ट्रक्शन में ही दूसरे वर्क के लिए यूज़ किया जाता है। जैसे कि एक मैं बात करता हूँ लाइम स्टोन, तो लाइम स्टोन से हमें लाइम मिलता है और साथ ही लाइम स्टोन का प्रयोग हम लोग सीमेंट में भी करते हैं कभी क-, तो आप देखिए कि ये दोनों भी हमारे लिए सिविल में बहुत इंपॉर्टेंट मटेरियल का रोल प्ले करते हैं। तो कहाँ से मिला? ये भी स्टोन से ही मिलता है। तो आप तो ये इसी के कारण, इसी ये जो छः सात पॉइंट आपको दिख रहे हैं, इसी के कारण हम बोलते हैं कि बिल्डिंग मटेरियल के लिए स्टोन एक सूटेबल मटेरियल है। तो अभी तक मुझे लगता है यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए बच्चे को, और आपको क्लियर है। नेक्स्ट हम पॉइंट पे बात करेंगे। तो नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि स्टोन्स कहाँ से मिलता है, स्टोन्स कहाँ से मिलता है, सोर्स। सो अगर हम बात करें सोर्स किसके, तो ये हमें पता चला है कि ये रॉक से मिलता है। तो अगर किसी तरीके से हम रॉक्स के बारे में स्टडी कर लें तो ये रिफ्लेक्ट करेगा कि हमने स्टोन्स के बारे में भी स्टडी कर ली है। तो एक रॉक्स का अपना खुद की डेफिनेशन होती है। तो अगर मैं बात करूँ कि इसकी डेफिनेशन क्या है, तो ये एक कंपोजिट, कंपोजिट, कंपोजिट मटेरियल है, एक कंपोजिट मटेरियल। अब इस मटेरियल को कभी-कभी आप मिनरल्स से रेफर कर देते हैं या किसी और चीज़ से भी रेफर, सब्सटेंस से भी रेफर कर सकते हैं। तो ये एक कंपोजिट मटेरियल है जो कि inorganic, which is, which is made up of या composed of, made up of inorganic, organic, mineral word use कर सकते हैं आप लोग, सब्सटेंस वर्ड यूज़ कर सकते हैं। A composite material which is made up of inorganic, organic mineral substance to form a massive, hard और सॉफ्ट स्ट्रेटा।
कुल मिला के देखा जाए तो ये ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक मिनरल से बना हुआ एक मटेरियल है जो कि बहुत ही मैसिव, बहुत ही भारी भरकम है और हार्ड भी हो सकता है, ये सॉफ्ट भी हो सकता है, ये परत दर परत भी हो सकते हैं। तो उसको हम लोगों ने क्या किया है, रॉक रेफर किया हुआ है। तो ये तो हुई एक जनरल डेफिनेशन। तो अभी हम बात करेंगे कि ये एक्चुअली में ये चट्टान जो बने हैं वो कैसे बनते हैं। जब चट्टान बन जाएँगे तभी तो हमें पत्थर मिलेगा। अब चट्टानों का बनने का बहुत सारे तरीके हैं कि चट्टान कैसे बनते हैं। तो इसको चट्टान बनने से पहले हम लोगों को ये देखना पड़ेगा कि क्लासीफाई करते हैं पहले इसको कि चट्टान जो है वो कैसे कैसे बने हैं। तो सबसे पहले जो क्लासिफिकेशन है इस रॉक का, क्लासिफिकेशन की अगर मैं बात करूँ, classification of of rock on the basis of, अब देखिए मैं बेसिस चेंज कर, on the basis of formation, हम इसके फॉर्मेशन की बात कर रहे हैं। फॉर्मेशन के आधार पे कैसे, तो फॉर्मेशन के आधार पे हमारे पास तीन तरीके की रॉक्स होती हैं जिसको आप लोग बोलते हैं आग्नेय। आग्नेय को अगर मैं इंग्लिश में बोलूँ तो इग्नियस रॉक, इग्नियस रॉक। दूसरा अगर मैं बात करूँ तो सेडिमेंट्री रॉक, अवसादी। और तीसरे अगर रॉक की मैं बात करूँ तो रूपांतरित यानी कि मेटामॉर्फिक रॉक, रूपांतरित। अब ये तीनों जो चट्टानें हैं उनका बेसिक क्या है, फॉर्मेशन। ये फॉर्मेशन कैसे हुए हैं, तो जब ये फॉर्मेशन होते हैं, फॉर्मेशन के बेस पे इनके ये तीन टाइप के होते हैं। तो एक, एक जनरल टर्म यूज़ किया जाता है कि रॉक का classification on the basis of geological, भूगर्भीय आधार पर, भूगर्भीय आधार, क्योंकि जो इनका फॉर्मेशन है वो कहीं ना कहीं जियोलॉजी से रिलेट करता है और भूगर्भ मतलब कि अर्थ के क्रस्ट से, अर्थ के अंडर, इनसाइड, इनसाइड अर्थ अगर मैं बात करूँ तो इनका फॉर्मेशन कहीं ना कहीं अर्थ के अंदर से रिलेट करता है, इसलिए इसको भूगर्भीय बोला गया है, जियोलॉजिकल बोला गया है। तो ये तीन चीज़ें हैं जो क्लासिफिकेशन में, आ, आ, क्या बोलते हैं, जियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के पार्ट हैं। अब वन बाय वन हमें थोड़ा डीप स्टडी करनी पड़ेगी कि igneous rock, sedimentary rock, metamorphic rock बनते कैसे हैं, इनका फॉर्मेशन कैसे होता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इग्नियस रॉक की। और ये तीनों चीज़ें हमें पता चल रही हैं कि जियोलॉजिकल का पार्ट है, तो कहीं ना कहीं इसका भूगर्भ से रिलेशन है, यानी कि अर्थ से रिलेशन है। तो इग्नियस रॉक, इग्नियस आग्नेय, आग्नेय अपने आप में एक अग्नि वर्ड से बना हुआ है, यानी कि फायर से बना हुआ है। तो कहीं ना कहीं इस रॉक को बनने में हाई टेम्परेचर का रोल है, फायर का रोल है। अब हम जानते हैं कि स्टार्टिंग में अपनी पृथ्वी जो थी वो गैसियस, हॉट गैसियस वो थी, एक स्फेयर माना जाता था। तो धीरे धीरे जब ये कूल हुई, सॉलिडिफाई हुई, तो उस समय इन इन जैसे रॉक्स का फॉर्मेशन होता गया और आज की डेट में भी इन, इन जैसे रॉक्स का फॉर्मेशन हो रहा है। अब ये कैसे, अभी इसको समझने के लिए थोड़ा सा हम अर्थ के स्ट्रक्चर की बात करें। ये एक अर्थ का सबसे टॉप पार्ट है जिस जिस पे लिविंग एग्जिस्ट करता है, तो जिसको हम लोग बोलते हैं क्रस्ट, और आप हिंदी में बोलते हैं भूपर्पटी। ये उसके बाद आता है, अब क्रस्ट के, क्रस्ट की जो थिकनेस होती है, ये डेप्थ, पृथ्वी की डेप्थ की तरफ जा रहे हैं, कोर की तरफ जा रहे हैं, सेंटर की तरफ। ये हो गया कोर हमारा। कोर और क्रस्ट के बीच की जो पार्ट होता है उसको हम लोग मेंटल बोलते हैं। तो अब क्रस्ट की जो कभी-कभी चार किलोमीटर से लेके सौ किलोमीटर की मोटी परत है। समुद्र तल में अगर बात करूँ तो चार किलोमीटर हो गया, कहीं अब पठारी क्षेत्र में बात करूँ या पहाड़ी क्षेत्र में बात करूँ तो सौ किलोमीटर तक का रेंज मिलता है इसको। तो इसी पे मान लीजिए कि एक ज्वालामुखी है, वॉल्केनो है। अब मेन क्रस्ट और मेंटल, मेन क्रस्ट अधिकतर जो फॉर्मेशन होता है वो क्रस्ट के अंदर का जो मटेरियल होता है वही वॉल्केनो से बाहर निकलता है और उसके कारण क्या होता है, रॉक का फॉर्मेशन होता है। अब हम जानते हैं कि ज्वालामुखी जो है कि टेम्परेचर बहुत हाई होता है, ठीक है, तो इसलिए आग का, आग का टर्म जो यहाँ पे रिलेट करता है, इसलिए इसको आग्नेय या इग्नियस रॉक बोला गया है। अब देखते हैं कि क्रस्ट के अंदर यहाँ पे हमारे यहाँ पे यहाँ पे बहुत सारे ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक मटेरियल्स हैं क्रस्ट के। पृथ्वी की सबसे सबसे ऊपरी परत की अगर मैं बात करूँ तो उसका जस्ट थोड़ा जब हम नीचे चलते जाएंगे, नीचे चलते जाएंगे तो वहाँ पे आपको चट्टान यानी कि कुछ ऐसे मटेरियल मिलेंगे जो कि मोल्टन स्टेट में आ जाएंगे। यानी कि कुल मिला के देखा जाए तो ये area high temperature, high temperature and high pressure वाला होगा। तो यहाँ पे जो भी सब्सटेंस होंगे, मेंटल, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि मेंटल से भी सब्सटेंस बाहर आ जाते हैं, तो यहाँ पे जो भी सब्सटेंस होंगे वो सब्सटेंस क्या होंगे, गले हुए रूप में होंगे, क्योंकि टेम्परेचर हाई है, प्रेशर हाई है, दबा के रखा गया है और टेम्परेचर हाई है, तो वो क्या है, पिघले हुए रूप में होंगे, जिसको हम लोग बोलते हैं मोल्टन स्टेट।
मोल्टन स्टेट में होने के कारण ये तरल तरल होंगे। अब इनको कहीं पे भी पृथ्वी के क्रस्ट पे कहीं से भी एक फीचर्स मिल जाए, यानी कि दरार अगर मिल जाती है, तो उस दरार से क्या होता है, अब ये मटेरियल तो मोल्टन स्टेट में है, प्रेशर भी हाई है, जब प्रेशर हाई होता है तो क्या करेगा, बाहर निकलने की कोशिश करेगा इस दरार को पकड़ते हुए। अब ये जो दरार है, इसी दरार से जब ये मोल्टन स्टेट्स में निकलेंगे तो इसको लावा वर्ड बोला जाता है, और अंदर ये गले हुए को बोला जाता है मैग्मा। जब ये मैग्मा बाहर निकल जाता है तो लावा बोल दिया जाता है। ये धीरे धीरे कूल होता रहता है, स्लोली स्लोली ये सॉलिड कूल होता रहेगा और सॉलिडिफाई होता रहेगा। तो अब आप देखिए कि जब ये मैग्मा बाहर निकल के आसपास के क्षेत्रों में फैलेगा और ये जब सॉलिड हो जाएगा, यानी कि सूखने लगेगा और ठोस बन जाएगा, तो ये एक चट्टान का रूप ले लेते हैं। इस तरीके का जो चट्टान बना होता है वो इग्नियस रॉक कहलाता है। अब इस चट्टान की क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं और कौन-कौन सी इसकी विशेषताएँ जो हैं जिसके ऊपर, अ, हमारा, अ, जिसके ऊपर जो इससे बने हुआ जो स्टोन्स है वो किन किन विशेषताओं को धारित करेगा और उसको कहाँ पे प्रयोग करेंगे, इसके बारे में अगले लेक्चर में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, thank you, धन्यवाद।